हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मुकर्मे में उनकी आनन फानन में किगे गिरफतारी को लेकर एतराज जता कर पूरे प्रक्रण की निक्सपक्ष और उचस्तिरिय जाज करवाने एवं पत्रकारों की सुरक्षा को कानून के दायरे में लाने संबंधि बिंदों की पुर्जोर मांगी है इस संसनी खोज मामले में तो परिवादी इसपष्ठ रूप से मुकर रहा है जिनको आरोपी बनाया गया उसे उसके बारे में कोई जानकारी ही नहीं है कानून से जुड़े लोग भी इस प्रक्रण को लेकर अचंबित है आखिर क्या मांजरा है ऐसी एस्टी में है कैसी एफ आई आर बिहार से कैसे और क्यों जुड़ा मामला जिसमें परिवादी को मोहरा बनाया जाता है जो चिंतनी है जो भी लोग इस एक्ट का दुरुपयव कर किसी को टारगेट कर रहे हैं उन पर कारवाई होनी चाहिए भविशे में इस एक्ट का दुरुपयव न हो इस कड़ी में यह प्रकरण एक मिसाल के तौर पर जांच के बाद सामने आना चाहिए मुख्य मंत्री के नाम प्रेसित ग्यापन में पूरे मामले की राजस्तान सरकार उचस्तिरिय जांच करवाए और मामले में लिक्त दोशियों के विरुद कानूनी कारवाही की जाए इस अवसर पर पूर्य पत्रकार और पूर्य विधाय गुलाप सिंग राजपुरोही भी यहां विशेश रूप से सम्मिलित हुए इस दवरान IFWJ पत्रकार संवटन उपखन सुमेरपुर के अध्यक्ष महरा के अलावा उपाद्यक्ष नरायन डाबी, सचीव नट्वर मेवाडा, महासचीव मोतिलाल सिध्धावत, कोसाध्यक्ष अर्विल जोसी, प्रचार मंत्री तरुन रावल, महावीर मेवाडा, भरत नीडा हिम्वत रांगी भी मौजूद थे, राजपुरोही समाज भी ज्यापन देगा, सुमेरपुर के पुरविधायक एवं राजपुरोहीत विकास समीती सुमेरपुर के उपाद्यक्ष गुलाप सिंग राजपुरोहीत ने भी इस अवसर पर IFWJ पत्रकार संगटन उप 356 के तहट दर्ज करवाई गई इस मामले में उन्हें न्याले के आदेश पर घिर्दार करके राजपुरिष ने भाँ पेश किया गया था, इस समूझे परकड में पुलिष की भुमिगा को लेकर पे संदेख गया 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 और पुरा मामला ही इसमें तक्च्चा भी जांच की कि इसको लिटापाया गया पत्रकारों ने अपने अन्वेशन ने भी पाया गया था, राज्स्तान भर से उखण और जिला इस्तवर इग्यापन देने की परक्रिया सुखी गया थी, उसी कदर सुमेपुर्फन मुख्याले से भी इग्यापन दिया गया है, पत्रकार साथियों का सामुहित सहुँ उनक सुमेर पूर्ट से जागुर्ब टीवी की रिपोर्ट